Sapno ka Divyalok AstroDreams में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, जय गुरुदेव। प्रिय दर्शकों, आज इस सपने का विश्लेषण जानेंगे, वह है सपने में पी यानी कि मटर देखना। प्रिय दर्शकों, सपने में मटर देखना सभी के लिए क्या क्या फल देता है, आइए जानते हैं। सपने में मटर देखना एक बहुत ही शुभ सपना माना जाता है। अगर कोई स्टूडेंट किसी सब्जेक्ट को लेकर के पढ़ाई करना चाह रहा है, उसके बारे में सोच रहा है और अचानक उसे सपने में दिखाई दे जाए कि खेत में बहुत सारी हरी भरी मटर लगी हुई है, तो ऐसे स्टूडेंट को वह सब्जेक्ट ले लेना चाहिए। यह सपना संकेत करता है कि भविष्य में यह सब्जेक्ट उसके नौकरी के द्वार तो खोलेगा ही खोलेगा, लेकिन भाग्य के द्वार भी खोलेगा। लेकिन यह सपना यह भी संकेत करता है कि आपको इसमें उतनी ही मेहनत डालनी पड़ेगी जितनी एक किसान खेत में मेहनत करता है, और आपको फल उसका आशा से भी ज़्यादा मिलेगा। सपने में यदि कोई गर्भवती स्त्री देखती है कि बहुत सारी हरी मटर लगी हुई है या हरी मटर कहीं पे रखी हुई है देखती है, हरी मटर का टोकरा देखती है या थाली देखती है, थाली में मटर रखी हुई है हरी मटर, तो ये सपना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसी स्त्री को एक अच्छी संतान की प्राप्ति होती है, एक भाग्यशाली संतान की प्राप्ति होती है। सपने में कोई महिला या कोई पुरुष कोई भी मटर छीलते हुए अपने आप को देखता है या मटर देखता है, तो ये हर प्रकार से एक अच्छा समय व्यतीत होने को सपना संकेत करता है, यानी कि एक इंजॉयबल टाइम आप स्पेंड करेंगे, आपकी लाइफ में सुख समृद्धि आएगी, हैप्पीनेस आएगी, ये सपना यह संकेत करता है। सपने में मटर को खाना भी अच्छा माना जाता है। अगर आप हरी कच्ची मटर खा रहे हैं तो उसे अच्छा माना जाता है, लेकिन रूखी सूखी मटर पड़ी हुई कहीं पे देखना ये अच्छा सपना नहीं माना जाता है। कोई मटर के बीज बो रहा है तब भी ये सपना बहुत अच्छा माना जाता है। अगर कोई किसान ऐसा सपना देखता है कि वो मटर के बीज बो रहा है या फिर उसे खेत में बहुत सारी हरी हरी मटर लगी दिखाई देती है, तो आने वाले समय में आपको फसल से फ़ायदा होगा, आपको खेती से अच्छी इनकम मिलेगी, यह सपना संकेत करता है। तो इस प्रकार से सपने में हरी मटर देखना बहुत ही शुभ होता है। रूखी सूखी मटर देखना अच्छा नहीं माना जाता है। सपने में हरी मटर की सब्ज़ी देखते हैं, बना रहे हैं आप उसकी, तो भी ये सपना बहुत अच्छा माना जाता है। यह था सपने में मटर देखने का विश्लेषण। धन्यवाद। जय गुरु।